हेलो दोस्तों, तो आज हम बनाने जा रहे हैं चटपटे छोले बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल में। और ये देखिए ग्रेवी इसकी बहुत ही लाजवाब और खाने में बिल्कुल चटपटा स्वाद आता है दोस्तों। ये रेसिपी आप ज़रूर से ट्राई कीजिएगा दोस्तों। मसाले इसमें बिल्कुल कम पड़ते हैं, लेकिन आप देख सकते हैं कि ग्रेवी कितनी अच्छी बनी है और ठीक बनी है। तो चलिए मैं आपको ट्रिक्स एंड टिप्स देती चली जाऊँगी और आप इसे फॉलो कीजिएगा, तभी आपके छोले बहुत ही अच्छे से बन जाएंगे। तो चलिए इस रेसिपी को शुरू करते हैं दोस्तों। तो चलिए यहाँ पर देखिए मैंने काबली चना लिया है, ये मैंने यहाँ पर डेढ़ कप लिया है। इसे अच्छे से ओवरनाइट मैंने सोक कर लिया था, यानी कि फूल गया ये बिल्कुल अच्छी तरीके से इसे फुला लेना है। पाँच घंटे आप इसे भिगो करके रख दीजिएगा, बहुत अच्छे से ये फूल जाएगा। अब यहाँ पर लीजिए एक प्रेशर कुकर और सारे काबली चना जो है, छोले जो है, इसमें डाल दीजिए। बहुत ही इजी मेथड से आज मैं आपको बनाने जा रही हूँ और ये बहुत ही टेस्टी में लगती है दोस्तों। अब यहाँ पर डालिए एक तेज़पत्ते और कुछ खड़े मसाले डाल दीजिए, जैसे कि इलायची है एक पीस और तीन से चार पीस लौंग है और एक दालचीनी का टुकड़ा है। तो चलिए इसमें हम डाल देते हैं। अब यहाँ पर देखिए मीडियम साइज के एक आलू को भी यहाँ पर डाल दीजिएगा साथ में ही। ये मैं बताऊंगी क्यों मैंने डाला है, आगे देखिए। अब यहाँ पर देखिए आधा चम्मच यहाँ पर नमक ऐड कर दीजिएगा, ज़्यादा ऐड नहीं कीजिएगा क्योंकि नमक हमें बाद में भी ऐड करना है। यहाँ पर डालिए एक प्याला पानी, यानी कि जितना आपने चना लिया है चना को बिल्कुल डुबो देना है पानी में, इतना ही पानी ऐड करना है। पाँच से छः विसिल आप लगा लीजिए। चलिए कुछ मसाले हम बना लेते हैं पहले, जब तक वहाँ हमारा छोला गल भी रहा है। तो यहाँ पर देखिए दो मीडियम साइज़ के मैंने प्याज लिया है, बिल्कुल छोटे साइज़ का था। और यहाँ पर एक गांठ मैंने लहसुन ली है, दो पीस हरी मिर्च है। और अब यहाँ पर क्या करेंगे, अदरक आप खाते हो तो अदरक आप यहाँ पर एक हाफ इंच का टुकड़ा यहाँ पर ऐड कर दीजिएगा। मैंने यहाँ पर स्किप कर दिया है, ठीक है। ये थोड़ा सा पानी यहाँ पर ऐड कर दीजिए और इसका पेस्ट तैयार कर लीजिए। चलिए नेक्स्ट प्रोसेस पे चलते हैं। गैस पे रखिए एक कढ़ाई और उसमें डालिए ऑयल। आप मस्टर्ड ऑयल यूज़ करें या रिफाइंड ऑयल यूज़ करें। ऑयल जैसे ही गर्म हो जाएगा तो यहाँ पर डालिए ज़ीरा, हाफ टी स्पून ज़ीरा ऐड कर दीजिएगा और वन फोर टी स्पून यहाँ हींग ऐड कर दीजिए। इसका फ्लेवर ना बहुत बढ़िया आता है, दोनों का कॉम्बिनेशन बहुत बढ़िया रहता है और डाइजेशन में भी बहुत अच्छा काम देता है। तो चलिए यहाँ पर ज़ीरा हमारा फूल गया है और अब ये जो पेस्ट बना हुआ था ना इसमें ऐड कर दीजिए। तो थोड़ा सा पानी जार में डाल दीजिएगा, उसे भी अच्छे से मिक्स करके यहाँ इसमें ऐड कर दीजिए। अब इसे अच्छे से मिक्स करते हुए चले जाइएगा। तो चलिए जार में थोड़ा सा मैंने पानी डाल दिया है और इसमें मैंने डाल दिया है। तो चलिए अब इन सारी चीज़ों को अच्छे हम मिक्स कर लेते हैं। ये रेसिपी ना दोस्तों बहुत फटाफट से तैयार हो जाती है, सिर्फ आप देखिए।
और इसमें अब हम क्या करेंगे, मसाले भी ऐड कर देंगे। तो ड्राई मसाले हैं, जैसे कि हल्दी पाउडर है half tea spoon half tea spoon मिर्च पाउडर, मिर्च आप तीखा अपने हिसाब से रखिएगा। तो थोड़ा सा मैंने यहाँ पर ज़ीरा पाउडर भी ऐड कर दिया है, वन फोर टी स्पून और हाफ टी स्पून यहाँ मैंने धनिया पाउडर ऐड कर दिया है। और अब यहाँ पर डालिए हाफ टी स्पून नमक। मैंने नमक पहले भी डाला है और अभी भी मैंने, मैं यहाँ पर डाल रही हूँ, तो उसी के हिसाब से आप डालिएगा नमक को। और यहाँ पर देखिए अच्छे से मिक्स करते हुए इसकी हम भुनाई कर लेते हैं। ए, तो एक से दो मिनट इसकी हम अच्छे से भुनाई कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए दो पीस मैंने टमाटर लिया था, ये मीडियम साइज के टमाटर थे और इसकी मैंने प्यूरी बना ली, ठीक है। इसमें डाल दीजिएगा। आप चाहें तो साबुत इसे में टमाटर जो है पीसेस में कट कर लीजिए, उसके बाद भी आप डाल दीजिए। लेकिन आपको अच्छी सी ग्रेवी चाहिए तो आप यहाँ पर टमाटर को प्यूरी बना करके डालिए। अब यहाँ पर डाल दीजिए एक चम्मच कसूरी मेथी और दो पीस हरी मिर्च मैंने ऐड कर दिया है। तो तीखा आप अपने अकॉर्डिंग आप एडजस्ट कर सकते हैं, मैं बार बार बता रही हूँ। और इसे अच्छे से मिक्स कर लीजिएगा। और क्या करेंगे कि हम इसमें लीड को कवर करते हुए इसकी भुनाई करेंगे, ठीक है। तो गैस का फ्लेम बिल्कुल मीडियम रखिएगा और इसे की अच्छी सी भुनाई कर लीजिएगा। तो यहाँ पर देखिए मैंने अच्छे से भुनाई कर लिया है। एक से दो बार मैंने लीड को हटा करके भी चेक किया था और इसे अच्छे से मैंने भून लिया है। तो यहाँ पर ज़्यादा टाइम नहीं लगता है भुनने में। तो यहाँ पर डाल दीजिए आप हाफ टी स्पून गरम मसाला पाउडर और यहाँ पर डालिए एक चम्मच chole masala. कोई भी ब्रांड का आप chole masala ऐड कर सकते हैं। और इसे चटपटा बनाने के लिए यहाँ पर डालिए काला नमक या चाट मसाला या अमचूर पाउडर और इसे अच्छे से मिक्स कर सकते हैं। आपके पास तीनों में से कुछ भी हो आप यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। अब यहाँ वहाँ हमारा मसाला भुनाई हो रहा है तो यहाँ पर देखिए हमारा जो छोला था ना वो बिल्कुल कुक हो चुका है, बहुत अच्छे से पक चुका है। तो यहाँ पर देखिए देखिए बिल्कुल पक गया ना, बस हमें ऐसा ही चाहिए था ना। तो अब हम क्या करेंगे, इसके जो है तेज़पत्ते जो हैं इसके हटा देंगे क्योंकि इसका फ्लेवर तो इसमें आ ही गया है। तो अब हम क्या करते हैं, इसकी भुनाई जो हो गई है, यहाँ पे देखिए भुनाई बिल्कुल हो चुकी है। तो अब हम पानी के साथ ही छोले को यहाँ पर डाल देंगे। पानी बिल्कुल फेंकना नहीं है, ठीक है, क्योंकि इसमें टेस्ट हमारे मसाले का भी है, मैंने खड़ा मसाला भी डाला था। अब यहाँ पर देखिए आलू का क्या काम है, यहाँ पर आलू को यहाँ पर ना मैश कर लीजिए, बहुत अच्छे से इसे मैश कर लीजिए कोई भारी चम्मच से। बस आपके छोले चूर नहीं होनी चाहिए, चूर नहीं होंगे। और यहाँ पर देखिए इस तरीके से मैश करते हुए बिल्कुल मैश कर दीजिए। इससे होगा क्या कि आपकी ग्रेवी में ना बहुत अच्छी सी थिकनेस आ जाएगी, आपको छोले को अलग से पीस करके डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो यहाँ पर देखिए ये अच्छा सा कमाल सा है ना ट्रिक्स, तो ये ट्रिप्स आप ज़रूर से फॉलो कीजिएगा।
और अब यहाँ पर देखिए लीड को कवर कर दीजिए दो मिनट के लिए, ताकि ये अच्छा से पक सके और ऑयल बिल्कुल सरफेस पे आ सके। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि कलर भी चेंज हो गया है छोले का। और यहाँ पर फ्रेश धनिया की पत्ती ऐड कर दीजिएगा। लेकिन यहाँ पर देखिए रेस्टोरेंट में जिस तरीके से कलर आते हैं ना, लाल लाल बिल्कुल छोले, तो मैं दिखाऊंगी आपको वो टिप्स भी अभी मैं आपको शेयर करने वाली हूँ कि क्यों होती हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए मैंने थोड़ा सा यहाँ पर पानी ऐड कर दिया है, क्योंकि मैं यहाँ पर पानी थोड़ा सा मुझे कम लग रहा था। अब यहाँ पर देखिए एक इंच का आप बीट रूट ले लीजिए या हाफ इंच, ठीक है। बीट रूट यानी चुकंदर, उसे छोटे छोटे पीसेस में कट कर लीजिए, इसमें आप डाल दीजिए। उसके बाद इसका कमाल देखिए कि क्या कलर आता है। और क्या करेंगे, लीड को हम कवर कर देंगे दो मिनट के लिए और गैस का फ्लेम बिल्कुल स्लो कर दीजिए। और उसके बाद देखिएगा दो से तीन मिनट के बाद इस लीड को हटाइए और इसका कलर देखिए कितना फाइन कलर आया है, कलर में कितना चेंजिंग हो गया है ना। तो आप देख सकते हैं ना कि कलर कितना अच्छा आया है इस बीट रूट के वजह से। और इसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए। तो हमें यहाँ पर क्या कलर फूड भी ऐड करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और आपका ओरिजिनल कलर यहाँ पर आ जाएगा। तो इस तरीके से अगर आप छोले बनाते हैं ना तो बहुत ही मज़ेदार बनता है दोस्तों। आप इस तरीके से कैसे आप एक बार ज़रूर से बना करके देखिए और मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर से बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी दोस्तों। रेसिपी ज़रा सा भी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए और चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। अपने फैमिली में दोस्तों में इसे शेयर करने ना भूलिए दोस्तों। तो चलिए फिर मिलते हैं एक नई और मज़ेदार सी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए।